कि हलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके यूटूब चैनल ओम कंप्यूटर एंड टेकनिकल इस्टिटीट में आज हम आपके लिए लाए हैं 21 अगस्त 2024 परिच्छ में पूछे गए अति महत्तपूर प्रशनुत्तर आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लेच चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक सेयर कमेंट करना ना भूलिएगा जिससे और भी स् कास्ति करते हैं पहला कोंष्ऺ्षन आया आपके वें में पूछा गया था लिब्रे आफसे डास में अगर आप क्टेवल करेंगे करते हैं या किया जाता है कि जाते कुंत है कि आपको इसमें से बताना है कि आपके इस को चन का राइट एंशेनोructive का रार चाहुघ देखें और अगर आप हमारी पीछली क्लास देखे होंगे तो हम आपको यह question बताए भी है और जो कि आपके exam में same to same question पूछा गया है कि तो बताइए आप लोग कि इस question का right answer क्या होगा तो आपके इस question का right answer हो जाएगा option भी control plus f12 अगर आप Libre office writer में table insert करना चाहते हैं तो उसके लिए के आप अपने keyboard से control की के साथ f11 की को प्रिस करेंगे तो आपके screen पे table insert का option आ जाएगा table insert हो जाएगा अब आते हैं आपके अगले question पे presentation की पहली slide को आप किस नाम से जानते हैं यह आपके Libre office address का question है पूछा गया है कि presentation की जो पहली slide होती है उसको आप किस नाम से जानते हैं यह भी question हम आपको पीछे कि क्लास में बताए थे जो कि आपके exam में पूछा गया है तो बताएगे आप लोग कि presentation की जो पहली slide होती है उसको हम किस नाम से जानते हैं आप लोगों के exam में आए हुए question आप लोग हमारे WhatsApp नंबर या टेलिग्राम चैनल पर जिरूर सियर करिएगा जो भी question आपको याद हो तो आपके question का right answer हो जाएगा option C title slide presentation की जो पहली slide होती है उसको हम title slide के नाम से जानते हैं अब आते हैं आपके एगले question पर साटा का full farm क्या है आपके question में पूछा गया है yes ATA का full farm क्या है आपके नीचे चार option दिए गया है इसमें से आपको बताना है कि कौन सा option इस question का right answer होगा जिसको भी question का answer पता है अपने answer comment box में share करते रहेगा और आप लोग video को भी जादे से जादे share करते रहेगा जिससे और student हमारे channel से जूड़ सके और अपने exam की तयारी को और बैतर बना सके तो चलिए बताइए कि आपके इस question का right answer क्या होगा तो आपके इस question का right answer हो जाएगा option A serial advanced technology attachment यह आपके question का right answer हो जाएगा serial advanced technology attachment यह आपके sata का full farm होता है जो एक प्रकार का केबल होता है कि जिसका यूज हम CPU में करते हैं अब आते हैं आपके एगले question पर भारत का पहला super computer परम कहा स्थित है आपके question में पूछ है कि जो भारत का पहला बहले स्चित के इस इस आपके स्थित है कि आपके नीचे चार ऊप्षिन दिए गये हैं इस मैं से आपको बताना कि आपके question का right answer क्या होगा है है कि में प्लोग अपने अउन्सित का, değil कर जलदी comment box में और बताइए कि आपके कोश्चन का राइट एंसर क्या होगा तो आपके कोश्चन का राइट एंसर होगा आपको भारत का पहला सूपर केंप्यूटर था वह सिडएक द्वारा पूने में अस्थापित किया गया था अब को के कोश़ने में देदें देख देख़ फेल फार्म क्या है चलिए बताइए देख का फुल फार्म क्या है जिसको और वे से –笑 कर सकता है Тब के सेड़ खाफ फिल फार्म होता है। संटर for development of advanced computing इसको भी आपको याद रखना है भी आपके एक्जाम में अगर पूछ सकते हैं सीडेक का फुर्फार्म बताएं तो सेंटर फार डप्लोमेंट आफ एडवांस केंप्यूटिंग अब आते हैं आपका अगले कोश्टन पर लिब्रे आफिस राइटर में चैने टेक्स्ट पर ल और यह भी और आपके ईग्जाम में पूछा गया था और अप्समें दिया और आप से मगले क्लोन और ने आप करते हैं अब आते हैं आपके एगले कोश्चन पर एक्सपोर्ट डारेक्ट एज पीडियेप बिकल्ब कहा मिलता है आपके कोश्चन में पूछा गया है एक्सपोर्ट डारेक्ट एज पीडियेप बिकल्ब आपको कहा मिलता है option A दिया है drawing tool for option B दिया है presentation option C दिया standard toolbar option D दिया है all of the web तो आपको बताना है इसमें से question का right answer क्या होगा यह तो आप लोग अपने answer comment box में share करिए और बताइए आपकी question का right answer क्या है तो आपके इस कोश्चन का राइट एंड स्वर हो जाएगा और से स्टेंडर्ड टूल बार में आपको एक्सपोर्ट डायरेक्ट आइज पीडियाप का विकल्प मिल जाता है अब अगर आपके कोश्चन में लिए पीडियाप का फुल फार्म क्या है चलिए बताइए पीडियाप का फुल फार्म क्या होता है तो पीडियाप का फुल फार्म आपको होता है पूर्टेवल डाकॉमेंट फार्मेट यह आपके पीडियाप का फुल फार्म होता है यह भी आपके एक्जाम में पूछ सकता है पीडियाप का फुल फार्म बताइए पूर्टेवल डाकॉमेंट फार्मेट होते हैं अब आते हैं आपके अगले कोश्चन पर किस अकार के डेटा को बिग डेटा कहा जाता है option ने दिया गीगाबाइट option भी दिया मेगाबाइट option c दिया मेटाबाइट option दिया पेटाबाइट तो आपको बताना इसमें से इस question का राइट एंसर क्या होगा तो आप लोग अपने answer comment box में share करिए और आपके इस question का राइट एंशर क्या है तो आपके इस question का राइट एंशर हो जाएगा option D पेटा बाइट यह आपके memory की पर निदारत होती है जैसे आपको bit, byte, kb, mb, gb, tb, pb, eb इस तरीके से आपके memory की जो capacity होती है वो निदारत की जाती है तो नगर कोर्शन में करक भी देता है कि क्यांप्योटर की सबसे Hundy होती है इसको भी याद रखिए गाउं कि वैश्ogen के बाद क्या आता है खजासर का बाइट के बाद क्या आता है कि वे आता है कि ऑखे цел के बी चीप से है उसके बाद क्वाहता है TV आता है फिर आपका क्या आता है ले जो इसके बाद आपका अब इबी है उसके बाद आपका आता है जडबी और उसको दब्रता आता है यग तो इस तरीके से यह question आपके memory की capacity को बढ़ती चलिया आती है अब आते हैं आपके अगले question पर कि स्मार्ट फोन पर OTP कभी भी सीधे के जरीए नहीं बेजा जा सकता है आपके question में पूछा गया है कि स्मार्ट फोन पर जो टीपी होते हैं कि उनको कभी भी आप सीधे के जरीए नहीं बेजा जा सकता है तो आपको बताना है इसमें से इस question का right answer क्या होगा नीचे आपको चार option दिए गये हैं तो आप लोग अपने answer comment box में share करिए और बताएए कि आपके question का right answer क्या होगा कि आपके question का right answer होगा option B सिम स्वीप अगर आप इसका इस करते हैं तो आप कोई भी OTP सीधे नहीं बेज सकते हैं कि अब अगर आ यहां आप से question पूछ ले ओटीपी का full firm क्या होता है comment box में होता यह ओटीपी ओटीपी का full firm क्या है तो आपके ओटीपी का full firm होता है कि वन टाइम पास्वार्ट कि वन टाइम पास्वार्ट कि यह भी आपके कोईशन में पूछ सकता है सिम का full firm क्या होता है जिसको भी पता है और अपने इंसर कमेंट बॉक्स में सेयर कर सकते हैं सिम का full firm बताइए कि आपके सिम का full firm होता है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉडियूल यह आपके सिम का full firm होता है इसको भी आपको याद रखना है अगर आपके कोईशन में देता है सिम का full firm क्या होता है तो सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉडियूल अब आते हैं आपके क्ले कोईशन पर कि निम ने लिखित में से कौन सा एक्स्टेंशन लिब्रे आफिस से सम्मंदित नहीं है आपकी कोईशन में पूछा गया है कि इन में से कौन से एक्स्टेंशन है चो लिब्रे आफिस में नहीं होता है पहला अप्सट दिया आपका डाट ओडी आप्सट भी दिया है डाट ओडी अप्सट दिया डाट और टी अप तो आप बताएंशन का राइट एंस्वर क्या होगा आप लोग अपने एंस्वर कमेंट बॉक्स में सेयर करिए और वीडियो को भी जादे से जादे सेयर करते रहेगा जिससे और भी स्टुडेंट हमारे चैनल से जूड़ सकें आपके इस कोशन का राइट एंस्वर हो जाएगा आप संडी डाट और टियप कर यह आपके लिप्री आफिस से समंदित नहीं है डाट ओडी टी किसका होता है चली दाट ओडी टी किसका एक्स्टेंशन नहीं होता है लिब्रियापिस में तो यह आपका राइटर का होता है कि डार्ट ओडियस किसका होता है तो यह आपका कैल का होता है इस अ कि डार्ट ओडीपी किसका होता है यह impress को हता है कि यह आपके लिब्रियापिस अगर एक्जामीं now is знаю दूछेगा तो डार्ट ओडिती होता है minutes s पूछेगा तो प्वाइल का होता है डाट औडिप पूछे गा आपका इमपरेस को होता है तो यह आपके वर्ड वाइड की फाइल होती है इसका खुलफाम होता है रीच कि टेक्स्ट को अब हाव मेर्मेट अब आते हैं आपके अगले कोर्शन पर निमने में से कौन सी एक डिजिटल भुक्तान हस्थांत्राण की विधी नहीं है ऑप्सन ने दिया UPI , Option B , NTEF , Option C , APS , Option D ,だから IMP trailers आपको बताना इसमें से इस कोर्शन का राइट एंस्वर क्या होगा गacao आप लोग अपने ज्यूल उखकर साह्जिये के आपके इस कोर्शन का राइट एन्सवर क्या है तो आपके इस question का right answer हो जाएगा option B यह आपका डिश्टल बुक्तान अस्थांत्रण की विदी नहीं है बाकि आपका UPI है RTGS है IMPS है अगर आपके question में UPI का full farm पूछ ले चलिए बताइए UPI का full farm क्या होता है यह भी आपको question हम कई बार बताएं UPI का full farm बताइए तो इसका होता है unified unified payment interface कि यह आपके UPI का full farm होता है unified payment interface RTGS चलिए बताएं आटी जीएस का full farm क्या होता है कि आटी जीएस का full farm बताएं आटी जीएस का full farm होता है रियल टाइम ग्रास सेटल्मेंट यह आपके कोशन का full farm होता है अगर आपके कोशन में देता है आटी जीएस का full farm बताएं तो रियल टाइम ग्रास सेटल्मेंट होते हैं और यह कब जारी किया गया था आपका होजा चार में यह भी अभी हम पिछली क्लास में आपको बताएं थे आई-एम-पी-एस चलिए आई-एम-पी-एस का full farm क्या होता है कि आई-एम-पी-एस का full farm बताएं तो इसका full farm होता आपका इमेडियेट इसका full farm होता है इसको भी आपको याद रखना है यह भी आपको याद रखना है आपके एक्जाम में पूछ सकता है अब आते हैं आपके एगले कोशन पर लिब्रे आफिस राइटर में में मेल मर्च किस मीनू में पाए जाता है आपको बताना इसमें से इस कोशन का राइट एंसवर क्या होगा तो आप लोग अपने एंसवर कमेंट बॉक्स में सेयर करिए और बताए कि आपके इस कोशन का राइट एंसवर क्या होगा तो आपके इस कोशन का राइट एंसर होगा ऑफ्षण सी टूल्स टूल्स मेनू में आपको मेल मर्ज आप्षण मिल जाता है अब आते हैं आपके अगले कोशन पर निमने लिखित में से किस निर्देश का में अब आपके नीचे चार ऑप्षण दिए गए हैं इस में से पतक welche को क्वें राइट ह IP कMore को सब्हारं डाकॉंटमेंट में फुर डालने के लिए आवस्याड्यक्राइख क्रम क्या अगर आप डाकॉमेंट में फुडर्त प्लड करना चाहते हैं तो उसके लिए आप को कौन सा सई क्रम है आपसन ने दिया insert footer default style ऑपसन भी दिया इदिप्टाइल option C दिया insert footer option D d दिया insert header and footer एंड footer तो आपको बताना है इस में से इस question का राइट एंज़र क्या होगा तो आपके इस question का राइट एंज़र हो जाएगा का option भी इंसर्ट में जाएंगे मीनू में उसके बाद हैं आपको फूटर का option मिलेगा फूटर पर क्लिक करेंगे और डिफाल्ट इस्टाइल तो यह आपको लिब्रे आफिस राइटर में डाकॉमिंट पर फूटर डालने का सही क्रम है अब आते हैं आपके अगले कोश्चन प बताइए कि आपके इस कोशन का राइट एंसर क्या है और आप लोग वीडियो को भी जादे से जादे से शेयर करते रहिएगा जिससे और भी स्टुडेंट हमारे चैनल से जूड़ सके और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लेज चैनल को सब सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा तो आपके इस कोशन का राइट एंसर हो जाएगा आपके केम्प्यूटर में फीलिक नहीं होती है कि केम्प्यूटर आपका एक मसजिन है आप आते हैं आपके अगले कोशन पर एक प्रिंटर का अब कि आपके इस कोशन का राइट एंसर है, आपके अगर आपके कोशन में dpi का फूल फार्म पूछा जा तो बताइए, dpi का फूल फूल फार्म क्या है कि इसका फूल फार्म होता है डॉट घृ पर इंच इसको पो याद रखना है अब आते हैं आपके अगले question पर निमने लिखित में से कौन लिब्रे आफिस सूट का एक component नहीं है आपके question में पूछा गया है इन में से कौन सा लिब्रे आफिस सूट सॉट्वेट का एक पार्ट नहीं है आफ्शन ने राइटर आफ्शनभी दिया अफ्षण सी इंप्रेस अफ्ष्ण डी दिया बेस अब को बताना हैसमें से स्कॉर्षन का राइट एंस्वर क्या होगा कि तो आपके कोशन का राइट एंसर हो जाएगा आपसें भी एकस्पोर्रोड ये नहीं आपको है कि आपके अपका ग्लीकॉजिशन पे लिनेक्स में प्रक्रिया या कर को दरशाए जाता कि आपके question में दिया है जो Linux operating system होता है उसकी जो प्रिक्रिया या कार को आप दरसाते हैं आपके नीचे चार option दिये गए हैं इसमें से आपको बताना है कि इस question का right answer क्या होगा तो आप लोग अपने answer comment box में share करिए और बताइए कि आपके question का right answer क्या है कि अब अगर यहां से आप question में पूछा जाए Linux का विसकार किसके द्वारा किया गया था तो चलिए बताइए Linux का विसकार किस ने किया था Linux operating system का विसकार किस ने किया था तो इसका विसकार किये थे लीनेस कि प्रूवार्ड्स कि इसको भी आपको याद रखना है यह भी आपके question में पूछ सकता है और अगर आपके question में दे Linux किस परकार का operating system है चलिए बताए Linux किस परकार का operating system है तो Linux आपका एक open source है अब आते हैं आपके अगले question पर लिब्रे आफिस राइटर में कितने मीनू होते हैं आपके question में पूछा गया है कि लिब्रे आफिस राइटर में total कितने मीनू मौजूद होते हैं या पाए जाते हैं या होते हैं option A दिया 11, option B दिया 10, option C दिया 13, option D दिया 15 तो आपको बताना है इसमें से इस question का write answer क्या है तो आपके लिब्रे आफिस राइटर में total 11 मीनू पाए जाते हैं कि आब आते हैं आपकर गिले कोशन पर हैं लिब्रे आफिस गलक में फार्मूला किस प्रतीक से स्टार्ट होता है आपके कोशन में दिया हैuleड्र में अगर आप कोई formula प्लिचिन का पर्योग करते हैं इसके लिए नीचे 4 निए इसमें सा कुना से बताना है कि आपको लिब्रयाफिस केलक अब काव में करते हैं अ बढबर को paint को अब आते हैं आपका एगले कोस्टं पर कि राहे में या रोमम में डेटा इस्टोर करने की च्षामता किसमें अधिक तो होती है कि आपके कोशेर में पूछा गया कि जो आपके रेम होते हैं उसमें आप किस में डेटा अधिक स्टोर कर सकते हैं जिसकी स्दक्ता अधिक होती है और अपको बताना है इस में से psic student का रैट्थ एंसर क्या होगा तो आप लोग अपने एंसर oufl options में करिए और बताएं कि आपके कोशन करा है कि आपके कोशन का राइट है लोजबा आपसे कोशन का है यह नगा आपसे कोशन पूछ राइम का फॉल फार्म क्या होता है चले कमेंट बॉक्स में रहें का पुल फर्म क्या हैvat IS इसका फुल फर्म होताब का रेंड़म pa एक्सेस को मिमोरी और रोम का फुल फॉर्म क्या होता है चले कमेंट बाक्स में रोम का फॉल फॉर्म क्या होता है जिसका फॉल फॉर्म हो जाता आपका रोम रेड़ ओनली रीड ओनली मिमोरी यह आपके रेम और रोम का फॉल फॉर्म होता है अगर कोशन में दे रेम किस प्रकार की मिमोरी होती है तो रेम आपकी अस्थाई मिमोरी होती है और जो की आपका रोम आपका अस्थाई मिमोरी होता है और रेम आपका अस्थाई मिमोरी होता है इसको भी आपको याद रखना अगर कोशन ने दार्य में किस प्रकार की मेरी होती है तो रों पूछेगा तो इस्थाइ मेरी होती है तो यह आपके टौटल बीश कोशन थे जो आपके कल 21 अगस्थ 2024 में पूछे गए थे आई हो आज की क्लास आपको अच्छे समझ में आई होगी अगर कोई भी कोशन पर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बाक्स में पूछ सकते हैं और आप लोग अपने एक्जाम में आई हुए कोशन हमारे टेलिग्राम चैनल या वाट्सप नमबर पर जरूर सेयर करिए और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा जिससे और भी स्टुडेंट हमारे चैनल से जुड़ के अपनी एक्जाम की तयारी को और वहतर बना सकते है तो आज की क्लास ही समाप्त करते हैं मिलते हैं अगली क्लास में